तो दोस्तों, Delhi में कोई भी बिजनेस करने के लिए या किसी भी तरह का शॉप चलाने के लिए आपके पास दो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होना जरूरी है, एक trade licence, दूसरा shop and establishment certificate. So पिछली वीडियो मैंने आपको Delhi का trade license online कैसे बनाते हैं इसका मैंने डिटेल प्रोसेस बताया था। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की इस वीडियो में आपको Delhi में shop and establishment certificate online बनाने का डिटेल प्रोसेस दिखाने वाला हूं। सो वीडियो को ध्यान से एंड तक पूरा जरूर देखें।
तो इसके लिए आपको Delhi के डिपार्टमेंट ऑफ लेबर के इस ऑफिशियल पोर्टल पे आना है। इसका डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखेगा, एक ऑनलाइन registration, दूसरा shop and establishment search and तीसरा लिस्ट ऑफ रजिस्टर्ड शॉप। तो लिस्ट ऑफ रजिस्टर्ड शॉप पर क्लिक करके आप ये चेक कर सकते हैं कि Delhi में अब तक कितने शॉप ने अपना shop and establishment registration करवाया है। ये देखिए मेरे सामने इतने सारे लिस्ट आ गए हैं। यहाँ पर serial number, registered ID, date, establishment name, address, category, nature of business और स्टेटस भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा। यहाँ पर आपको लंबी लिस्ट दिख जाती है, नीचे स्क्रॉल करके आप कंप्लीट लिस्ट को देख सकते हैं। नीचे स्क्रॉल करके आप यहाँ पर देख सकते हैं कि टोटल अब तक कितना shop and establishment registration यहाँ पर हुआ है। यहाँ पर देखिए टोटल है सत्रह हज़ार सात सौ चौवालीस registration. तो इस तरह से आप चाहें तो बारी-बारी से सभी पेज पर जाकर इसे चेक कर सकते हैं। यहाँ पर दूसरे वाले ऑप्शन में shop and establishment आप सर्च कर सकते हैं। अगर आपका registration यहाँ पर हो चुका है तो आप इस पर क्लिक करके अपने रजिस्टर्ड shop and establishment को सर्च कर सकते हैं। तो चलिए हमें यहाँ पर नया shop and establishment registration करना है। तो इसके लिए आपको फर्स्ट वाले नंबर पर ऑनलाइन registration पर क्लिक करना है। फिर आपके सामने इस तरह का फॉर्म ए आ जाएगा। इस फॉर्म ए को आपको ध्यान से भरना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको नेम ऑफ Establishment बताना है। आपके शॉप का जो भी नाम है उसे यहाँ पर आपको टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कैटेगरी ऑफ Establishment बताना है। सेलेक्ट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर कुछ कैटेगरी आएगी। जिस भी कैटेगरी में आपका ये शॉप आता है उसे यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि अगर रेस्टोरेंट है तो रेस्टोरेंट सेलेक्ट करेंगे, रेसिडेंशियल होटल है तो उसे सेलेक्ट करेंगे, आप रिटेल ट्रेड या बिजनेस करते हैं तो आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर ये शॉप है तो ये आप शॉप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पर एड्रेस में आपको अपने इस शॉप का कंप्लीट एड्रेस देना है। यहाँ पर सिटी का नाम देंगे, फिर यहाँ पर स्टेट सिलेक्टेड होगा, यहाँ पर पिन कोड देंगे, फिर यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर देंगे, फिर यहाँ पर आपसे टेलीफोन नंबर मांगा जाएगा। अब टेलीफोन नंबर तो सबके पास नहीं होता है, तो यहाँ पर टेलीफोन नंबर के बजाय आप चाहें तो अपने इस मोबाइल नंबर को ही दे सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। यहाँ पर टेलीफोन नंबर देना ज़रूरी है, मैंडेटरी है, इसलिए अगर टेलीफोन नंबर है तो टेलीफोन नंबर दे सकते हैं। टेलीफोन नंबर नहीं है तो इसे आप खाली नहीं छोड़ेंगे, यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर ही दस डिजिट का दे देंगे। अगर आपके पास फैक्स नंबर है तो फैक्स नंबर दे सकते हैं या आप इसे छोड़ सकते हैं, ये ज़रूरी नहीं है। आप चाहें तो ईमेल आईडी भी यहाँ पर दे सकते हैं या आप इसे छोड़ सकते हैं। अगर आपके शॉप या बिजनेस का कोई वेबसाइट है तो यहाँ पर आप वेबसाइट का डिटेल भी दे सकते हैं। फिर details of the shops and establishment में आएंगे। यहाँ पर आपसे नेम ऑफ द ऑक्यूपायर और एम्प्लॉयर पूछा जा रहा है। तो अगर इस शॉप या बिजनेस का कोई अकेला मालिक है तो यहाँ पर आपको ऑनर का नाम लिखना है। अगर इस शॉप का दो या दो से ज़्यादा मालिक है तो यहाँ पर आप चाहें तो डायरेक्टर या पार्टनर का नाम लिख सकते हैं। फिर यहाँ पर आपसे फादर्स और husband name of the occupier और एम्प्लॉयर पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर आपको बेसिकली इनके फादर या हस्बैंड का नाम देना है। आप सेलेक्ट पर क्लिक करके यहाँ पर आपको रिलेशन सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे नेम ऑफ द मैनेजर पूछा जा रहा है, तो अगर इस शॉप या बिजनेस का कोई अकेला मालिक है तो जो ऑनर का नाम यहाँ पर आपने लिखा है सेम उसी नाम को आपको नीचे कॉपी पेस्ट कर देना है। अगर इस शॉप या बिजनेस को दो या दो से ज़्यादा लोग चला रहे हैं और उसमें कोई मैनेजर भी है तो यहाँ पर आप मैनेजर का नाम दे सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पर आपसे फादर्स और husband name of the manager पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर आपको इनका फादर नेम टाइप करना है। सेम जो यहाँ पर आपने फादर नेम टाइप करा था सेम उसे ही यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नेचर ऑफ बिजनेस बताना है। सेलेक्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो आपने सेलेक्ट करा था ये कैटेगरी ऑफ एस्टैब्लिशमेंट था, आपके शॉप या बिजनेस का कैटेगरी था। अब इसके अंदर कई सारे बिजनेसेस आते हैं, उसे यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा। तो जो भी आपका बिजनेस है उसे यहाँ पर आपको ध्यान से सेलेक्ट करना है। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको कई सारे नेचर ऑफ बिजनेसेस दिख जाएंगे। इतना डिटेल देने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। फिर आपके सामने फॉर्म का पार्ट टू आएगा। अब यहाँ पर आपको ये बताना है कि आपके उस शॉप या बिजनेस में कितने एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, कितने मेल हैं, कितने फीमेल हैं और कितने यंग पर्सन हैं। इसे आपको यहाँ पर नंबर में बताना है। जैसे कि यहाँ पर मेरे बिजनेस या मेरे शॉप में दो पुरुष काम करते हैं और एक महिला काम करते हैं और दो यंग पर्सन हैं, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल फाइव हो गया है। फिर यहाँ पर आपको date of commencement of establishment बताना है, यानी कि आपने उस शॉप या बिजनेस को कब शुरू करा था, उसका स्टार्ट डेट क्या था, उस स्टार्ट डेट को यहाँ पर आप बताएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे दो चीज़ें और पूछी जा रही है। यहाँ पर आपसे ये पूछा जा रहा है कि आपके इस शॉप या बिजनेस में आपके घर के कितने फैमिली मेम्बर काम करते हैं। अगर आपके इस शॉप या इस बिजनेस में आपके घर के कोई फैमिली मेम्बर भी काम करते हैं तो यहाँ पर आपको नंबर भी बताना है। इस पर आप क्लिक करेंगे, कितने लोग काम करते हैं, एक, दो, तीन, चार या पाँच, इसे यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पर एक टाइप करता हूँ। फिर यहाँ पर आपको उनका नाम भी लिखना है और एज भी लिखना है। तो चलिए हम यहाँ पर नाम लिख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर एज लिखेंगे।
इसी तरह से अगर आप यहाँ पर दो सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको दो नाम टाइप करने का ऑप्शन आएगा। तो मैंने यहाँ पर एक चूंकि सेलेक्ट करा है इसीलिए यहाँ पर एक नाम देने के लिए आ रहा है। इसी तरह से यहाँ पर आपसे एक और सवाल पूछा जा रहा है, कितने लोग बाहर के हैं जो आपके इस बिजनेस या शॉप में मैनेजमेंट का काम करते हैं। तो यहाँ पर आपको नंबर में बताना है, दो है, तीन है, जितना भी है उसे यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। फिर उसी तरह से यहाँ पर आपको उनका नाम देना है और उनका एज देना है। फिर ये सारा डिटेल देने के बाद नीचे आपको फाइनली रजिस्टर पर क्लिक करना है। रजिस्टर पर क्लिक करते ही आपके सामने registration सर्टिफिकेट ऑफ एस्टैब्लिशमेंट तुरंत आ जाता है। इसके लिए आपको वेट नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर आपके registration का कंप्लीट डिटेल लिखा हुआ है। नीचे आपको प्रिंट का बटन दिखेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे और इसे पीडीएफ में आप अपने पास सेव करके रख लेंगे। तो पीडीएफ में सेव करने के लिए यहाँ पर आपको सेव एज पीडीएफ सेलेक्ट रहने देना है। अगर आप फ़ोन में कर रहे हैं तो वहाँ पर भी सेव एज पीडीएफ का ऑप्शन रहेगा। फिर यहाँ पर सेव पर क्लिक करेंगे और इसे आप जो भी नाम देना चाहते हैं उस नाम को यहाँ पर आप टाइप करेंगे। फिर सेव पर क्लिक करेंगे। डॉक्यूमेंट प्रिंटेड करेक्टली ओके पर क्लिक करेंगे।
सो, अगर आप शॉप एंड एस्टैब्लिशमेंट सर्टिफिकेट हमसे बनाना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक करें, इसे दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। अगर आपके मन में किसी भी तरह का सवाल है नीचे आप कमेंट कर सकते हैं।